शंगाई सहुक संगठन शिखर सम्मिलन 2022 होने वाला है खास दुनिया के देशों के बीच बदल चुका है समीकरण जहां मिलेंगे दो जिगरी दोस्त तो दुश्मनों का भी होगा आमना सामना भारत करने वाला है बड़ा खेल तो रूस भी रखेगा बड़ा दाओ दोस्तो इस वक्त दुनिया का पूरा समीकरण बदल चुका है ताकत और सत्ता के खेल के बीच विश्व के देशों में खीचतान बनी हुई है कहीं दो देश साथ आ रहे हैं तो किसी के बीच महाशक्ती बनने की खोड़ बनी हुई है ऐसे में 15-16 सितंबर को शंगाई सहयुक संगठन का शिकर सम्मिलन समरकंद में आयुजित होने जा रहा है ये बैठक इस बार कई माईनों में खास रहने वाली है ये बैठक ऐसे वक्त पर होने जा रही है जब रूस यूकरेन युद के बाद हालाद काफी बदले हुए है दुनिया पर अपनी हुकूमत जमाने को लेकर ना जाने कितने ही पैंतरे अपनाए जा रहे है ऐसे में इस सम्मेलन को लेकर पूरी दुनिया की नजरें टिकी हुई है लेकिन समिट की सबसे खास बात है भारत की मौझूदगी वहीं अमेरिका भी इस बैठक को लेकर दिन राज चोकस नजर आ रहा है वो ये जानने को उत्सुक है कि सम्मेलन का आखिर नतीजा क्या होगा आखिर क्या रंग दिखाने वाला है ये सम्मेलन क्या होगी इसकी स्ट्रेटजी और क्या खास देखने को मिला इस बैठक में ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा लेकिन दोस्तों इस पूरे समीकरण को जानने से पहले ये जान लेते हैं कि शंगाई सहहुक संगठन क्या है और इसको क्यों बनाया गया है साथ ही इसमें कोन-कोन से देश शामिल है शंगाई सहुक संगठन एक इस्ताई अंतरसरकारी अंतराश्टी संगठन है जिसका उद्देश संबंदित छेत्र में शान्ती, सुरक्षा और स्थिर्टा बनाये रखना है इसकी स्थापना 15 जून 2001 को शंगाई में हुई थी मुझूदा समय में इसके सदश्य देशों में कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस, तजाकिस्तान, उजबकिस्तान, भारत और पाकिस्तान शामिल है अप्रेल 1996 में में शंगाई में एक मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में चीन, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजबकिस्तान शामिल हुए थे इन सभी देशों ने आपस में एक दूसरे के नसलिये और धार्मिक तनावों से निपटने के लिए मदद करने पर रजामंदी जाहिर की थी कई विशलेशक इसे पश्चिमी देशों के खिलाफ पूर्वी देशों का ब्लोक बताते हैं जो नया वार्सा पैक्टम या पूर्वी नाटो बताते हैं S.C.O. खुद को आतंकवाद, अलगाववाद और अतिवाद के खिलाफ बनाया गया संगठन बताता है अमेरिका में 11 सितंबर के आतंकी हमले के बाद ये संगठन अस्तित्व में आये था और उसकी भाषा में चीनी कम्यूनिस्ट पालिटी को 17 खत्रा छिपा हुआ है S.C.O. का मुख्य लक्ष है कि सदश्य देशों के बीच आपसी भरोसा और सच्चे पडोसी की भावना विक्सित करना साथ ही राजनीत, व्यापार, अर्थ व्यवस्था, शोध, तकनीक, परियावन संरक्षन और संस्क्रति को बढ़ावा देने के लिए प्रभावी सहयोग करना है इस संगठन में भारत और पाकिस्तान 9 जून 2017 को शामिल हुए थे ये दुनिया का सबसे बड़ा छित्री संगठन है जो यूरेशिया के लगबग 60 प्रतिशत छेत्र, विश्व की प्रतिशत आबादी और वैश्विक सकल घरेल उतपाद के 30 प्रतिशत से ज़्यादा को कवर करता है S.C.O. का हेड़क्वाटर चीन की राजधानी बीजिंग में है वहीं अब ये खबरें आ रही हैं कि इरान को संगठन के नोवे सदश्य के रूप में जोड़ा जाएगा जबकि बेलारूस ने इसकी सदश्यता के लिए आविदन किया है साल 2019 के बाद पहली बार S.C.O. का शिखर सम्मिलन अब साल 2022 में आयुजित होगा जिसमें सभी नेता मोजूद रहेंगे जुन 2019 में S.C.O. सम्मिलन किर्गिस्तान के विश्वेक में आयुजित हुआ था 2020 में मासको शिखर सम्मिलन COVID-19 महमारी के कारण ओनलाइन तरीके सायुजित किया गया था वहीं दुशामबे में 2021 का शिखर सम्मिलन हाइब्रिड तरीके सायुजित किया गया था भारत के लिए चोथा मोका है जब वो एक पूर्ण सदश्य के तोर पर इस सम्मिलन में शामिल हो रहा है इस बार होने जा रहा ये सम्मिलन काफी खास होने वाला है S.C.O के शिखर सम्मिलन में पहली बार रूस युकरेन युद के बाद प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी और रूसी राष्ट पती व्लादमीर पुतिन की मुलाकात होगी वहीं दो साल बाद पहली बार चीन के राष्ट पती शी चिनपिंग देश से बाहर निकलेंगे आखरी बार चीनी राष्ट पती ने 17-18 जनवरी 2020 को मियमार का दोरा किया था वहां से लोटने के बाद कोरोना के चलते हालात बदल गए उस वक्त से चीनी राष्ट पती चीन से बाहर नहीं गए है पाकिस्तान के नए प्रधान मंत्री शेहबाज शरीब भी पहली बार पियम मोदी के साथ मंच पर होंगे चीन और पाकिस्तान इन दोनों देशों के भारत के साथ रिश्टे ठीक नहीं है और माना जा रहा है कि पेम मोदी की इन देशों के निताओं से वन टू वन मुलाकात हो सकती है एक और जहां पाकिस्तान के वित्यमंत्री भारत के साथ कारोबारी रिष्टों को सामाने करने की बात करते हैं तो वहीं दूसरी और शहबाज शरीफ हैं जो कश्मीर मुद्दे से आगे नहीं बढ़ सके हैं अगर दोनों नेताओं की बैठक होती है तो वह साल 2015 में उफा में S.C.O की बैठक जैसी होगी साल 2015 में उफा में S.C.O की बैठक में प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी और पाकिस्तान के ततकालिन प्रधान मंत्री नवाज शरीप के भी छोटी सी मुलाकात होई थी इस मुलाकात के बाद द्यूइपक्षिय रिष्टों को पट्री पर लाने की शुरुवात होई थी लेकिन पठान कोट में आतंकियों की हमले के बाद रिष्टे तनावपून हो गए इसके बाद से रिष्टे लगातार तनावपून बने हुए हैं वहीं भारत और चीन के बीच लगदाग से लेकर औरनाचल प्रदेश की सीमा तक तनावचरम पर है दोनों ही देशों की पचास-पचास हजार से जादा से जादा सेनिक सीमा पर जमे हैं लगदाग की तई इलाकों में चीनी सेना ने अपनी घुसपैट की है और कई दोर की बादचित के बाद अब जाकर पीपी 15 को लेकर समझ होता हुआ है अभी देपा सांग समित कई इलाकों में तनाव जसका तस बना हुआ है चीन की सेना ने अकसाई चीन को सेनेज किले की रूप में बदलना शुरू कर दिया और बड़े पैमानों पर हत्यारों की तैनाती की है इस तनाव की बीच भारत और अमेरिका की सेनाएं S.E.O की बैठक के बीच ओली में एक बड़ा युद्धा भ्यास करने जा रही है जो चीन की सीमा से मात्र सो किलोमीटर की दूरी पर होगा यही नहीं युकरेन युद्ध को लेकर भी S.E.O देशों के रुख में मतवेध है युकरेन युद्ध में जहां किर्गिस्तान ने पुतिन का समर्थन किया वहीं ताजाकिस्तान ने जो रूस पर बूरी तरह से निर्भर है वो दूरीधा में है इस बीच का जाकिस्तान ने खुलकर रूस के युकरेन पर हमले का विरोध किया है रूसी राष्टपती के साथ मीटिंग तै है वहीं चीनी राष्टपती शी चिनपिंग के साथ मुलाकात की जादा संभावना है पहले कोरोना और उसके बाद रूस यूकरेन युद में भी पीएम मोदी ने दिखा दिया कि वो किसी के दबाव में नहीं आने वाले भारत ने दिखा दिया है कि उसकी विदेश नीती में कोई बदलाव नहीं है और ना ही कतनी करनी में कोई फर्क अमेरिका की पूरी कोशिश थी कि वो रूस के खिलाफ चला जाए लेकिन ऐसा नहीं हुआ प्रधान मंत्री ने आतंकवाद का मुद्दा हो या कोई दूसरा सभी मंचों से एक ही बात कही पैमाना अलग गलग नहीं हो सकता वहीं आतंकवाद पर कई देशों के रुख पर भी पीयम मोदी ने निशाना साधा था वर्तमान समय में तठस्त नीती ही भारत की विदेश नीती की ताकत है चीन होया पाकिस्तान इन दोनों देशों को भी भारत ने समझा दिया कि ये दोनों चीजें एक साथ नहीं चल सकती पाकिस्तान को आतंकवाद के मुद्दे पर यही बात और चीन को बोडर के मुद्दे पर यह समझा दिया पूरी दुनिया ने इसका बलोहा भी मान लिया S.C.O के मंच पर भी भारत की धाक देखने को मिलेगी रूस यूकरेन युद के शुरू होने के बाद से ही रूस पर कई प्रकार के प्रतिबंध लगा दिये गए है वहीं भारत बिना किसी दबाव में आये रूस से तेल आयात कर रहा है कई मसलों पर अमेरिका की ओर से भारत पर दबाव बनाने की कोशिश हुई लेकिन भारत अपने स्टेंड पर कायम रहा भारत एक ऐसा देश है जो रूस और अमेरिका दोनों के ही प्रमुक संगटनों का हिस्सा है भारत क्वार्ड का सदश्य देश है तो S.C.O. का भी है दोनों ही खेमे भारत को अपने पाले में बनाए रखने की कोशिश में है इससे भारत की एहमियत दोनों ही उतों में काफी बढ़ गई है हलेकि चीन के साथ तनाव को देखते वे भारत पश्चिमी देशों के साथ रिष्टों को पूरी मजबूती देने में जुट गया है भारत के विदेश मंत्री एस जैशंकर ने भी एस साफ कर दिया है कि एशियाई सदी का सपना तब तक साकार नहीं होगा जब की भारत और चीन हाथ नहीं मिलाते हैं भारत चीन की दादागरी को नाकाम करने के लिए कुआश्ट देशों के साथ अपने रिष्टे मजबूत कर रहा है भारत का लक्ष अमेरिका जापान और आस्ट्रिलिया के साथ मिलकर दक्षिन चीन सागर से लेकर लदाग तक चीनी ड्रेगन की दादागरी पर लगाम लगाना है चीन इंदिनों नाकेवल भारत के पड़ोसी देशों जैसे श्रीलंका मालदिव को बलकि दुनिया के कई छोटे द्वीपी राष्टों को सस्ते कर्ज के जाल में फसा चुका है वहीं दूसरी और रूस यूकरेन युद में बुरी तरह से फसा हुआ है और पश्चिमी देशों की और से बेहत कड़े प्रतिबंधूं का सामना कर रहा है पुतीन का लक्ष रूस को ग्रेटर यूरेशिया देशों के सम्हूं का लीडर बनाना है और यही वजह है कि उन्हें बीजिंग और नई दिल्ली दोनों की ही जरूरत है अब भारत को यह तै करना है कि वह किस तरह से S.C.O. और क्वाष्ट के बीच संतूलन बनाता है भारत रूसी हत्यारों पर बुरी तरह से निर्भर है इसलिए वह पुतिन को नाराज नहीं कर सकता वहीं कई विशलेशकों का कहना है कि पुतिन उस समय शी जिनपिंग को नाराज नहीं कर सकते और अगर भारत चीन युद हुआ तो वे हत्यारों की सप्लाई करेंगे या नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है उदर पुतिन इस दूइधा को देखते हुए भारत और चीन के रिष्टों को पट्री पर लाना चाहते हैं ताकि पूरा फोकस नाटों पर किया जा सके इस बीच अमेरिका को जटका देने के लिए चीन इरान को सदश्य बनाने पर पूरा जोड दिये हुए है माना जा रहा है कि बैठके दोरान पीम मोदी और चीनी राष्टपती के बीच मुलाकात हो सकती है चीनी पक्षिस की तैयारी कर रहा है लेकिन भारत ने कोई अधिकारी का एलान नहीं किया महीरूस की कोशिश है कि S.E.O. के जड़िये भारत और चीन को एक साथ लाकर पश्चिमी देशों के खिलाफ एक जुटता का संदेश दिया जाए यूकरेन युद के बीच जहां पश्चिमी देशों में एक जुटता बड़ी है वहीरूस अलग थलग पड़ा है चीन ने उसकी खुल कर मदद की है